नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल SECRET OF LIFE पे। आज की वीडियो धनु राशि के लिए अगस्त 2023 का राशिफल मैं लेकर के आया हूं। वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी, लास्ट तक देखिएगा। देखिए, अगर आप धनु राशि के हैं तो सबसे पहले आपके लिए जो मैं चीज़ कहना चाहूंगा वो ये कहना चाहूंगा कि ज़िंदगी कभी-कभी इम्तिहान लेती है, हर इम्तिहान हमें बहुत कुछ सिखा देती है। हो सकता है दुख थोड़े लंबे समय से चल रहे हों, हो सकता है दुख थोड़े लंबे समय से चल रहे हों, पर कभी भला दुखों को सदा ठहरते देखा है। नमस्कार दर्शकों, आपको मैं ये कहना चाहूंगा, आप उम्मीद ना छोड़ें, जब तक जिंदगी है तब तक उम्मीद है। और इस पर हम थोड़ी और चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम अगस्त के राशिफल को देखेंगे। अगस्त राशिफल के बाद इस पर थोड़ी सी चर्चा और करेंगे कि साढ़े साती के बाद भी थोड़ा सा परेशानी अभी नहीं खत्म हुआ है, क्या आपका नज़रिया होना चाहिए लाइफ के प्रति। देखिए, सबसे पहले बात कर लें अगस्त राशिफल में गुरु की, लग्नेश की, स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य में लग्नेश आपके राहु के साथ यहाँ चांडाल योग में है, लेकिन गुरु अब पावर में आ रहे हैं और अच्छी बात है, राहु भी अक्टूबर में निकल जाएंगे तो चांडाल दोष खत्म हो जाएगा। अगस्त के महीने में थोड़ा सा राहु की रेमेडीज करिएगा, गुरु ऑलरेडी पावर में आ रहे हैं, थोड़ा बहुत राहु से डिस्टर्बेंसेस है, राहु की रेमेडीज करिएगा, स्वास्थ्य में ज़्यादा कुछ परेशानी नहीं दिखाई दे रही है। उसके बाद चलिए बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बाद आपके कैरियर प्रोफेशन की। आपका कैरियर प्रोफेशन का लॉर्ड मरकरी पूरे महीने सिंह राशि में भाग्य भाव में रहेगा और कैरियर प्रोफेशन पर किसी भी ग्रह का पाप प्रभाव नहीं है। हाँ, राहु थोड़ा सा मरकरी को जरूर देखेगा, लेकिन फिर भी जो कैरियर प्रोफेशन का ग्रोथ है वो अगस्त के महीने में बढ़िया दिख रहा है। अच्छा ग्रोथ आपको अगस्त के महीने में मिल सकता है। उसके साथ साथ प्रमोशन के चांसेस बनेंगे अगस्त के महीने में, क्योंकि मरकरी भाग्य भाव में है प्रोफेशन लॉर्ड, और आपके जॉब अगर आपको नहीं है तो जॉब भी लग सकता है, कोई नया प्रोफेशन भी आपके लिए सेटअप हो सकता है मरकरी के कारण, क्योंकि मरकरी आपका भाग्य भाव में है प्रोफेशन लॉर्ड होकर के, और कुछ चीज़ें हैं जो आपके फेवर में है, उस पर हम आगे चर्चा करेंगे। उसके बाद देखिए, करियर प्रोफेशन के बाद बात करूं एजुकेशन और लव लाइफ की। एजुकेशन और लव लाइफ का जो लॉर्ड है मंगल बनता है आपका 18 अगस्त तक सिंह राशि में भाग्य भाव में, और फिर 19 अगस्त से ये मंगल 10वें घर में चल जाएगा, जहां ये दिग्बली हो जाता है, बहुत स्ट्रांग हो जाता है। तो जो पूरे महीने लव की स्थिति है, आपके संतान की स्थिति है, शिक्षा की स्थिति है, वो बहुत ही अच्छा मार्स के कंडीशन से दिखाई दे रही है। लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, राहु और गुरु का चांडाल योग इसी भाव में बना है, तो आर्ग्यूमेंट से बचिएगा। आर्ग्यूमेंट से अगर आप बचते हैं तो लव लाइफ के लिए और चिल्ड्रन के साथ रिलेशनशिप के लिए बढ़िया रहेगा। मैंने जैसा बताया कि राहु की रेमेडीज आप जरूर करिएगा, शिव जी की आराधना आप जरूर करिएगा, उससे जब चांडाल दोष थोड़ा सा आपका जो है वो कम पड़ेगा तो उससे आपके एजुकेशन में भी फायदा होगा, संतान सुख में भी और आपके स्वास्थ्य में भी। हालांकि मैंने आपको बताया कि गुरु अब डिग्री वाइज राहु से अब बहुत आगे हैं, निकल गए हैं, तो अब उतना प्रभाव नहीं है, धीरे धीरे प्रभाव ये कम पड़ेगा और अक्टूबर में खत्म होगा। लेकिन अगस्त के महीने में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, तो अदरवाइज लव लाइफ की स्थिति, एजुकेशन की स्थिति और संतान की स्थिति मंगल के पोजीशन से बढ़िया दिखाई दे रही है। उसके बाद देखिए बात कर लूँ मैरिज लाइफ की, मरकरी आपके मैरिज हाउस का भी लॉर्ड बनता है और प्रोफेशन का भी बनता है। मैरिज हाउस पर कोई पाप प्रभाव नहीं है। मैरिज लॉर्ड मरकरी भाग्य भाव में अच्छी स्थिति में है, राहु की थोड़ी सी दृष्टि है, ज़्यादा कुछ दिक्कत मैरिज लाइफ में नहीं है। अगर मैरिज नहीं हुए हैं तो मैरिज होने के भी चांस बनेंगे, अगस्त के महीने में मैरिज सेट होने के चांस बनेगा। और अगर मैरिज लाइफ में परेशानी आ रही है तो वो कम पड़ेगी और मैरिज लाइफ में कोई खास दिक्कत ऐसी दिखाई नहीं दे रही है। ठीक है मैरिज लाइफ की स्थिति। मैरिज के बाद देखिए, अगर बात करूँ भाग्य की, आपका भाग्य सूर्य बनता है। 17 अगस्त तक सूर्य यहां रहेगा अष्टम भाव में, और फिर 18 अगस्त से कहां चला जाएगा, अपनी ही राशि में यहां। जब सूर्य यहां आएंगे भाग्य स्थिति काफी अच्छी रहेगी। हालांकि अष्टम भाव जो एट्थ हाउस होता है वो वहां पर भी सूर्य को ज्यादा दोष नहीं लगता है, क्योंकि सूर्य आत्मा का कारक होता है और आत्मा की मृत्यु नहीं होती, आत्मा की क्षति कोई नहीं कर सकता। तो अष्टम भाव में भी सूर्य बुरे नहीं कहे जाएंगे, लेकिन जब ये भाग्य भाव में जाएंगे नाइन्थ हाउस में अपनी राशि में, तब ज़्यादा स्थिति अच्छी रहेगी। तो 18 अगस्त के बाद भाग्य का साथ ज़्यादा अच्छा दिख रहा है आपके लिए। और चूंकि 19 अगस्त से मंगल भी आपके टेंथ हाउस प्रोफेशन हाउस में आ जाएगा, तो एजुकेशन और प्रोफेशन का ये जो तालमेल है मंगल का, क्योंकि एजुकेशन हाउस का लॉर्ड प्रोफेशन हाउस में जाएगा, तो आप अपने एजुकेशन से कुछ बेहतर करने की कोशिश करेंगे। कुछ चीज़ें अगर आपके दिमाग में प्लानिंग करने की चल रही है तो हो सकता है आप अठारह उन्नीस तारीख उन्नीस अगस्त के बाद उसको जो है एक्शन में लाएं। ये सब चीज़ें आपके लिए अच्छी संभावनाएं बना रहे हैं मंगल और सूर्य दोनों मिलकर के, क्योंकि दोनों की स्थिति 18 अगस्त से बहुत अच्छी रहेगी आपके लिए। तो ये जो गोचर आधारित व्यवस्था, इससे मैंने चीज़ों को आपको बताई। देखिए राहु गुरु के चांडाल योग पर, राहु गुरु का जो चांडाल योग अक्टूबर में खत्म होगा, अगर आप कहेंगे तो इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिस पर बहुत सारी चीज़ें अच्छे से अच्छे से बताऊंगा कि ये चांडाल दोष जब खत्म होगा तो कैसे चीज़ें आपके लिए बहुत मामले में अच्छी होगी। आप वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइए, अगर जरूरत होगी तो जरूर मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा। उसके साथ साथ देखिए जो चीज़ें मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आपकी साढ़े साती खत्म हो गई है और उसके बाद भी समस्याएं जो नहीं खत्म हुई है और आप इस चीज़ को लेकर काफ़ी परेशान हो रहे हैं, देखिए आप परेशान मत होइए। साढ़े सात ही खत्म हुई, कुछ चीज़ें के कारण जैसे शनि अस्त हुए, राहु गुरु का चांडाल दोष लगा, ये सब चीज़ें थोड़ा सा आपके लिए चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंप्रूव नहीं कर पाई। लेकिन मैं आपको पहले भी बताया और अभी भी बता रहा हूँ कि उम्मीद कभी खत्म नहीं होती ज़िंदगी में। और ये जो समय होता है ना, 4-5 साल मान लीजिए आपका खराब चल गया, ठीक है, अगर 4 5 6 इयर्स जीवन में अगर खराब चल गया तो 5 6 इयर्स में लाइफ नहीं खत्म हो जाती। इस चीज़ को समझिएगा, 5 6 इयर्स का फेज किसी की भी जिंदगी में कभी ना कभी खराब जरूर रहता है, चाहे वो कितनों सक्सेसफुल व्यक्ति हो, चाहे लो लेवल का व्यक्ति हो। हर व्यक्ति के जीवन में 5 से 6 साल ऐसा आता है या 4 साल ऐसा आता है एक डिफिकल्ट फेज। लेकिन क्या वो डिफिकल्ट फेज सदा रहता है? नहीं रहता है। बड़े से बड़े स्टार की जिंदगी में देख लेना आप, आप उनकी हिस्ट्री पढ़ लेना, उनकी बायोग्राफी पढ़ लेना, आपको समझ में आएगा कि कई बार बड़े से बड़े स्टार्स और बड़े से बड़े सक्सेसफुल लोग भी 5 टू 10 इयर्स के लिए परेशानी में, प्रॉब्लम में जाते हैं, लेकिन उससे आपकी लाइफ नहीं खत्म हो जाती। और आपको मैं ये सलाह दूंगा, चूंकि संसार का नियम है परिवर्तन, परिवर्तन जब संसार का नियम है तो कैसे यह संभव है कि जो दुख आपके जीवन में आया या जो वक्त आया वो सदा ठहरा रहेगा, वो सदा नहीं ठहर सकता। हाँ, थोड़ा सा आप कहेंगे कि साढ़े साती के बाद भी मुझे परेशानी हुई है, मैं एग्री कर सकता हूं, कुछ चीज़ों के कारण बहुत सारी स्थितियां उसके लिए जिम्मेदार रही, लेकिन आप इस चीज़ को बिल्कुल समझिएगा कि वक्त कभी भी अपने आप को रोक के नहीं रख सकता, तो आप उम्मीद नहीं छोड़िएगा और होप फॉर द बेस्ट हमेशा यह समझने की कोशिश कीजिएगा कि आगे चीज़ें आपके लिए सही हो सकती है। और इसके साथ साथ देखिए, ये एस्ट्रोलॉजी की वीडियो है, इसमें मैं ज़्यादा मोटिवेशनल आपके लिए नहीं बन सकता, क्योंकि लोग कमेंट में फिर कहते हैं कि सर आप इस, इसमें ये चीज़ें ना करें, तो आप इसीलिए मैंने एक नया चैनल बनाया है जहां मैं आपको और अच्छे से मोटिवेट करना चाहता हूं, कुछ मोटिवेशनल वीडियोस डाल करके इस पर खास करके साढ़े साती और बाकी चीज़ों पर और ज्योतिष पे भी कुछ अच्छा ज्ञान आपको देना चाहता हूं। तो एक नया चैनल मैंने ओपन किया, उसके लिए आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाइए, न्यू चैनल के लिंक पर क्लिक कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि उस पर जो भी वीडियोज़ आएंगी उस पर मैं आपको दस मिनट बारह मिनट अच्छे से मोटिवेट करूंगा इन चीज़ों से कैसे निकलें, तो वो एक अलग एरिया होगा। तो आप वहां पर जाइए वीडियो डिस्क्रिप्शन में और चैनल के लिंक पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब करके चैनल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को। और आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लगी हो तो चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके साथ साथ अपनी कुंडली भी एनालिसिस एक बार जरूर कराइएगा सारी चीज़ों को देखने के लिए, क्योंकि ये सिर्फ गोचराधित व्यवस्था है। हाँ, हमसे कराना चाहें आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कहीं और कराना चाहें वहाँ भी करा सकते हैं। Thank you so much.